अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए अअबस कर्दाए अपना जो जाए तर्बवा तो शुट मठें तर्म धुट पिंगर भेजियो अच्छा जाए बढ़ुटाक्व जासरे अच्छा, फिर चुटारी अच्छा धुटाए जाल अच्छा बांपना विडियो मूने अचराए तो प्रे अच्छा बाताए नमस्कार, मुख्या समाचा इस प्रकार है 25 मई 2011 राज़दानी दिली के हाई कोट के गेट नमबर 7 पर जो बंबलास्ट हुआ था उसके ठीक 105 दिन बाद आज सुबे 17 पजे फिर से दिली हाई कोट के गेट नमबर 5 पर खड़ी एक कार के अंदर बंबलास्ट हुआ इस बंबलास्ट में 11 लोग मारे गए और 51 लोग बुरी तरह से ज़त्मी हुए है दुबारा राजजानी दिली को आतंगवाद्यों ने अपना निशाना बनाया है अभी तक किसी भी आतंगवादी के घ्रोव ने इस हाथ्से को लेकर जिम्मेदारी करते हैं अरे किसकी बात कर रहे हो तुम अरे इन मुसल्मानों की गद्दार मुसल्मानों की अरे मेरे बाईयों क्यों लड़ रहे हो एक दूसरे से हां सची बात हमेशा कडवी लगते है अभीर चाचा ए दुबारा मुसल्मानों के बारे में कुछ नहीं बोलने का फिर बोला तो अच्छा नहीं होगा अरे भाईयों अपने देश में सरकार है नयाय वेवस्ता है ना वो लेंगे ना इस बारे में निरनाय आप आपस में निरनाय लेकर क्या करेंगे कबीर चाचा ये तुमारी बात नहीं समझेंगे इन्हें कैसे समझाना है वो हमें अच्छी तरह से आता है अरे तू क्या हमें समझाएगा रहे हम छोड़ेंगे नहीं तुम सब हिंदु लोगों को जा जा हम भी देख लेंगे तुम यह लोगों को कि अब्वू आप ऐसा किजिए कि आप अम्मी के साथ यहां पर आके खड़े हो जाते हैं अठी कि अम्मी एक तस्वीर के लिए घंटे भर से सज रही है कूपो अल्ला आप आप ही जाईए आरे आपकी आखे तो बिना सुर्मे के भी माशाला खूबसूरा दिखती है जल्दी आईए आप आई हाई गजब खुदा का कैसी हाई तोबा बचा दी है तुमने जाने कौन-कौन फोटो देखने वाला है भाईजान मैं असी खड़ी हो जाओ भी ना तैयार कियो हो रही हो तुम्हारा क्या दूसरा निकाओन जा रहा है तोबास तक फार कैसी बाते करते हो भाईजान आप सब्सक्राइब बहुत ज्यादा हो रहा है अच्छा ठीक है इतना बला मुग खोल रही है अब खीचो भी गर्दन अकड़ गई मेरी जब्रे अकड़ गए मेरी एक सिकेंड अब क्या हो गया इस केमरे में चलो खीचो जल्दी इस दिब्बे में कुछ डाला भी था तुमने करबला की खाक डलवाई थी हां एक सिकेंड फूफो बस हो गया या बस आखरी बार हां फूफो बस आखरी बार अब है हटाओ नहीं किच्वाना तस्वीर को हो गया अहां कजब कुदा का भाई जा देखो क्या किया इसने तुम्हारा चेरा किस तरफ था तरफ ता दिवार की तरफ बैंतरह तस्वीर फणा होने से बच गई क्या बात है लक्षमी कुछ नहीं भाईया मैं तुम्हें राखी बानते हूं यह मेरे भाईयों को पसंद नहीं क्यों तुम्हारा धर्म आड़े आता है मैं मौहसें से बहुत मौहबद करती हूं यह भी उन्हें पसंद नहीं पर मैं मौहसें के बगर जी भी नहीं सकती प्लीज भाईया कुछ तो करो ना ठीक है, मैं कल ही तुम्हारे बाहियों से मिलके तुम्हारे और महुसिन के शादी के बारे में बात करूँगा सच, सब सही हो गए अराम जादे, तेरी इतनी हिम्मत कि तु मेरी बेहन लक्ष्मी की शादी एक मुसल्मान से कराएगा उन दोनों को तो हम ढूंड ही लाएंगे, जहां भी तुने भगाया है और मिलते ही उन्हें मार डालेगे, पर तुझे भी जिन्दा नहीं छोडेगे तोड़ो इस हराम जादे के हाथ पहर अरे मुश्ताख, बेता, तेरा भाई तो घर के बाहर है आज सुभै से, अरे अरे मुश्ताख बेटा, तेरा भाई तो घर के बाहर ví уз consistent सो, झाध भी पहर पहर इन्दा इन मयोच्छट अरे मुश्ताख, भी तो जाबै पहर तो है तो और मुश्ताख पहर के दिल्धा बादंगा फसाद हो रहा है मार काट चल रही है अब तक घर नहीं आया मेरा बेटा अब में तुम भिक्र मत करो करीम भाई को मैं अभी ले कराता हूं आप अपना खयाल रखना अरे यह बच्चा यह बच्चा यहां क्या कर रहा है कौन है कौन है दर्वाजे पर अम्मी मैं करीम जल्दी दर्माजा खोलो अरे करीम बेटा तेरा भाई तुझे ढूंडने गया है बाहर बहुत दंगा फसाद हो रहा है ना और मुझे डर भी लग रहा था अम्मी घबराओं मत मैं भी मुझे लेके आता हूं या अल्ला मेरे बच्चों की हिफाज़त करो अरे यह तो पांडे जी का बेटा यह आंके कर रहा है बेटा आजा डर मत बेटा डर मत मैं तुझे तेरे घर लेकर जाता हूं बेटा अरे तो पांडे साब के बेटा है मुस्ताक मार डालेगा इससे चलो इसका बचाए मुझे से बचा रहा है सुल जाक करें जा्यादा यह तो डॉक जा अरना कोणी मार दूंगा। मेरा भाई मर गया मैं तो मैं तो बच्चे को बचा रहा था अरे बच्चे को तो मेरा भाई बचा रहा था तूने मेरे भाई की जान ले ली तुम गलत समझ रह हो अरे खलत समझते थे अब समझ में आता है कि पुलिस हमारी दुश्मन है पुलिस अपना काम कर रही थी हाँ, करती है दंगों में मुस्लमानों को मार कर ये मेरे बेगुना भाई के लाज तेरे दुल्म की गवा है जी करता है तेरे साथ साथ तेरे वालों को भी जला कर राग कर दूँ आरे कर देरे लाग कर देरे लाग कर दूँको एक रागे कर दूँ कर देरे वालों कर दोड़ है चारे कर दूब है प्रह्यू छूइख श्याफू हो ईज स walked bliss बाहंु ए जो तो हुए आय को जो फ्रस्तित बीद आण न्ह crystal नreth रीदskन नार्व pessimा झाल झाल करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार इंसा इंसा का दुश्मन है इंसा इंसा का दुश्मन है बेगाना सारा संसार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार इंसा इंसा का दुश्मन है इंसा इंसा का दुश्मन है बेगाना सारा संसार जाने कितनी सदिया बीती कितने मौसम बीत गए जाने कितनी सदिया बीती कितने मौसम बीत गए जाने क्या तुछ पाने की जिद दिल के रिश्टे रित गए उजडी है हर बार बस्तियां बेवजा हैं लुटी बहार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार सबसे पहले तो हम उन लोगों को सजा दिलवाएंगे जिनका इस हाथ से के पीछे हाथ है किस को पकड़ेंगे सर आप एक हिंदू पूलिस ओफिसर के सामने एक मुसल्मान की हत्या कर दी गई और उसे बचाने की कोशिश भी नहीं की गई क्योंकि वो एक मुसल्मान था आपको पता है उसी मुसल्मानने एक हिंदू बच्चे की जान भी बचाई है क्या यही है आपके सरकार आपकी पुलीस पोस जो एक बेगुणा की रक्षार तक नहीं कर पाई इस बात का चबा तो आपको पार्लियामेंड में देना ही पड़ेगा मिनिस्टर साब अरे हम और हमारी सरकार क्या करेगी यह तो आपको कल की निउस्पेपर में पता चल ही जाएगा है? अच्छा हम चलते हैं हमारी सभा का वाक्त हो गया है नमस्कार कल तो आखिर कल ही रहा है समझ में नहीं आता हमारे देश की जनता इतनी भूली क्यों है जो एक सजाई आफता मुझरिम पर परोचा करती है फिर उसे सीम की कुर्ची पर बिटाती है और वही सीम उनके साथ विश्वास घात करता है जनता की भावनाओं के साथ खेलता है और उनके धारम और मजब को ठेस मोचाता है अरे टाकुर साथ आजकल आप अपसे चुपा चुपा कर बड़े धमाके करने लगए है अरे धमाका काहे का कामिल खान वो साला इंस्पेक्टर विजय पाटिल को सस्पेंड करवा दिया है अब क्या है हिंदू लोग तो हमसे खुश है ही ये साले मुस्लिम लोग भी हमसे खुश हो जाएंगे तमाम सबूतों को मद्धे नजर रखते हुए कोट इंस्पेक्टर विजय पाटिल को करतवे में लापरवाई के लिए सस्पेंड करने का आदेश देती है आचारिये जी आपने आज का न्यूस्पेपर पड़ा है एसीपी विजय पाटिल को सस्पेंड कर दिया है हाँ वही हुआ जिसका मुझे डर था लेकिन प्रदीप ठाकोर ने एसीपी विजय पाटिल को सस्पेंड करके एक ऐसे भारूत को चिंगारी दिया है जिसका धमा का पूरे शहर को हिला कर रख देगा बेग साब बेग साब बेग साब बेग साब अपने हाथ से ले लीजिए अच्छा जी बहुत मिहरबानी ये लेजिए बहुत मुपारब आप चखली जी हमारे हाथों ज़रू टेस्ट करेंगे अब अल्ला की कसम देखो तो कंबक्त मरे घर तक रंग लेकर आ गए लखनों में कोई हिम्मत नहीं कर सकता इस तरह रंग बिरेंगी सुर्थे लाने की दर भाईजान को रंग तो नहीं लगा देंगे पूफो अब्बू को और हमें इसी बस्ती में रहना है मिलना जुल्ला तो पड़ेगा ही ना एक दुसरी के साथ आये है तो फिर तू भी जाकर बद्दरों जैसा अपना मूरंग वाकर आजा जा अल्ला भाईजान कमबक्तों ने रंग वं तो नहीं लगाया अरे वो रंग लगाने नहीं आये थे अरे त्योहारात मिलने जुल्ले का बहाना होता है भाईजान इन मर्दुदों का कोई भरोसा नहीं रंग में मिला कर कुछ लगा दिया तो अरे रंग और हुली जो है ये दोस्ती की त्योहार है दुश्पन आपने तो अब्बू की इमान पर ही हमला बोल दिया, जब हिंदू मुसल्मान साथ रहते हैं, तो एक दुसरी के जज़बातों की कदर करेंगे ही न, इसमें हर्ज क्या है? एह, वाकई, कोई हर्ज नहीं मेरी बच्ची, कोई हर्ज नहीं, बस, मेल जोल यूही बढ़ता रहा, तो बस वो दिन दूर नहीं, के शादी ब्याहबी होने लगेंगे घर में, है न? वो तो शुरू हो चुके हैं, पुपो, हम ना जाने किस दुनिया में रहते हैं, हमारे ही मोहले की मेरी एक सहली रिपती, और, और क्या? ओ नो, क्या होगा? यह कोई खेलने की जगह है, तुमने मेरी गाड़ी की लाइट तोड़ दी, जलो भागो यह से, बढ़ना लिखना है नहीं, सबके उपर तैंडुकल बनने का भूस सामार है, आरे, इनको बोल के कोई फाइदा है क्या, यह मियालो कभी सुद्रे हैं, जो आप सुद्रेंगे? अरे, अब क्या करें? अब होई सुद्र, मेरी बॉल लेकर कहां जा रहा है तू? मेरी बॉल वापस कर, अब भी बताता हूं मैं इसको, लो, अब इस अब्दुल ने गाड़ी का शीशा भी तोड़ दिया, अरे, तू ने मेरी गाड़ी का शीशा भी तोड़ा है, कौन तोड़ा हमने तो नहीं तोड़ा, मैंने देगा तू नहीं तोड़ा, यह कोई खेलने की जगा है क्या, एक बार समझाया समझो नहीं है क्या, चल जहां से, आप उन इधर क्रिकेट खेल रहे लाए, तू अपनी इधर काई की लिए लाया, रोड के तिरे बाप का है क्या, मेरे बाप की तो नहीं है, तेरे बाप की है क्या, बहुत बोलता है, दूजय का लिक निचे, अगर इम्माज है, तू मार के दिखा ना, तेरी ता मै अब मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा, इसने अब दुल को थ सब प्यार की बातिं करता कौन किसी से प्यार इंसा इंसा का दुश्मन है इंसा इंसा का दुश्मन है अरे मेरे अल्ला घजब खुदा का भाईजान इतनी खरीदारी करनी है इमान से मुझे क्या बताओं कमबकत मारी मैं भी दो दिन पहले खरीदारी कर लेती तो यह नोबतिया अरे कुछ नहीं तुम खुद बखुद लखना वालों के घर गई होगी और यह पूछाओगा कि बहन तुम्हारे लिए क्या सौगात ले आओं कसम खुदा की नहीं मैंने नहीं किया ऐसा कुछ भी भाईजान उन्हीं लोगों ने कहा भाविजान जरह बंबे से यह ले आना बाजी यह ले आना वो ले आना अच्छा जो भी खरीदारी करना मगर चार बज़े तुम्हारी गाड़ी जाते वक्त पे आ जाना हाहा चार अभी बना लेना रास्ते में भूख लगे तो एक काम करूँ थोड़ा सा दाल गोष्ट थोड़ा सा भुना कीमा कबाब रोटी मत बना ना फराठे बनाना मुझसे रोटी नहीं खाए चाहेगी अरे तुम मत बनाना शन्नो से कहना बड़ा लजीस खाना बनाती है अपनी अला यह तो यहीं खड़ी है तू कहा जा रहे है नयार हो कर दो दो बज़े तुम्हारी गाड़ी है जल्दी आ जाना अरे-अरे-अरे-गजब-गुदा का आभी तो कह रहे थे कि चार बजी कहूंगा तो चार बज़ी आओगी ना तु भाई-जान आप भी चलो बैए मैं चली अला अला विज मैं पहचानता हूं तुम्हें अच्छा घर में कुछ गोष्ट कि महाया ले आओ जी बहुत सारा गोष्ट प्रीज में रखा हुआ है यह कौन आ गया भाई मैं देख लूँ ज़रा अला हुआ है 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 यह यह जो भाई मिश्टर बशीर भेग महीं हूं फर्माईय अब नमस्ति अंकल मैं अनंद हूं बेंगलोर्ष आया हूं सलीम सलीम का तोस्त अनंद उसने फोन पर बताय था आईए प्लीज जी वेलकम आईए घर ढूंडने में कोई दिक्कत तो नहीं ह अधास नहीं घर पर कैसे हैं सब बस सलीम को बहुत चिंत लगी रहती है बस अलाग करम मिया बैठीये काफी बड़ा घर है आपका दिल बड़ा होना चाहिए मिया घर से क्या फरक पड़ता बेगम जी अरे इनसे क्या परदा है यह तुम्हारे बेटे सलीब के दोस्त है बैं कुछ नाश्टे औरे का इंतिजाम हो जा तो बहतर रहेगा जी अंकल इसकी कोई जरूरत नहीं है अरे वही हम तुम्हारे यह आया तो मत खिलाना बस अंकल यह सलीम ने भेज़ा आपके लिए इसमें एक लेटर भी है अच्छा और यह मिठाई मेरी माने भेजी है अरे इतन तो लक्ष्मी पैदा हुई है जी थेंक्यू अंकर अच्छी मा और मैं बच्ची को दिखने आये थे अच्छा तो सलीम ने कहा आपको यह दे दूंग और इसी बहाने आप लोगों से मुलाकात भी हो गई नवाजीश को गीसा तो सलीम उता हुई है यही अच्छा इक को गता हुआ आवा बक्साइट से हो आप कोरैं डीम क्या आपको पा अच्छा टोब ए क्agarिम असकते मारं गिंग स्टेवगा इतन पेस मारth पड़ी थेक्साब व्मारद मेन मेरा मेमाने।ो यह उने का जए ग्साब यह मेरे मामू के बेटे को मारा है ये बच्के नहीं जाएगा इदर एक मिलेट भाई आनन तुम बताओ क्या हुआ अंकल इस दड़के न मेरी गाड़ी के लाही तोड़ दी मैंने से कुछ नहीं का फिर इसने पत्तर ठागा जान बुचर कांस तोड़ दिया तो मैंने से आप चाह अपा द्चाहिए अपा अपा द्रवाजा खोलिए अपा आप जाए और दुम के लिए तो तुछ जाए आसे चल बाग आसे चली ना चली अब दर्वाजा खोलिये बेख साब, अरे दर्माजा खुलवाओ, चुपा कि कब तक बैठोगे उते, अरे मैं कहता हूँ बहार निकालो, बेख साब, बैठिये वहाँ, अर्टी गिटोल है, हाँ है, गिटोल लियाई हो और एक रोमाल लियाई है, हाँ, बैठिये, मैं भी लेकर लेकर आदे, बेख जा रहा हूँ, आनंद को घर ते बाहर निकालो, मेरे दुश्मन को घर में बिठा कर मेरे से दुश्मनी ले रहे हो, आग लगा दूगा इस घर को, कहां कहां आग लगाए गरे तू, ये बस्ती तो तू पहले भी फूख चुका है, लेकिन आज अगर इस बस्ती में आग लड़का है, उसे हाथ लगाने वाला चार कांधों पर जाएगा यहां से, आगे आनंद और सदानंद का ठेकेदार, अबे कुछ आदमी तो साथ लियाता उसकी अर्थी उठाने के लिए, वरना एक भिगारी के अर्थी लगेगी, अब इस बस्ती से हमारे वालों के अर्थि निरे, दो के से मारने वाला मर्द की दिर होता है, वो देख, तेरे वाला हिजडा चुपके बैठा इंदर, निकालना उसकुद्दम है तो, वो निकलेगा भी, और अपने पैरों पर मेरे साथ चलकर भी जाएगा, आज मैं भी देखता हूँ, तू उखाड क्या लेगा? कि आनन्द को कुछ हुआ, तो दुकान पर कफन का कपड़ा कम पड़ जाएगा, यह बस्ती रह्मान नगर नहीं है, जहां हिंदों के घर जलाकर तुम लोग ने एद माना ली थी, अरे हनुमान गड़ी भी नहीं है यह बस्ती, जहां बीच में भसे मुसल्मानों को काटकर गंगान आल यह थे तुम लोग, मामू मामू मैं छोक्रे लोगों को बुला कर लाता हूं, विकर मत कर छोटे, इन सेकड़ों कबूतरों के लिए केला बाज ही बहुत है, हमित भाई, हमित भाई, क्या हुआ छोटे, जल्दी चलो करेम भाई का लफड़ा हो गया, करेम भाई का लफड़ा, कब, बेक साब के घर के पास, अरे किस से हैं, विजह से, विजह से, अरे बाई, गिदर जाना है लेकिन, अबे सवाल जवाब बहुत करता है, अरे लेकिन, देखो, क्या है, मेरा बहुत urgent काम है, इंटर्वीव का कॉल आया है, मुझे अमेरिका का वीजा है, अबे पेल लेने गया, अमेरिका का वीजा, इधर मिया भाई लोगों का टेंशन और तुझे अमेरिका जाने के पड़ी है चल नहीं तो फोड़ वालूँगा इर्फन भाई देखिये बात यह एक मिनिट बात चाहिए अरे कहां ले जा रहें यह खून तो बंदी नहीं हो रहा अंकल आप लेड़ जाएए लेठी आप आये इतना खून बहा दिया चूतिया मार मार कर सुरग दिगार दूंगे उसका भी इसकी अरे बेगम ठैरो ठैरो आंटी आसपास कोई डॉक्टर है लेकिन उन्हें बुला कर कौन लाएगा मैं मैं जाओं कि अम्मी चुप रहो दुलन तुम उंदर इन लोग के सामने निकल कर जाओगी आंटी अंकल को डॉक्टर के पास मैं लेकर जाओंगा देखो बेटा एक तरफ इनकी हालत देखी नहीं जाती और दूसरी तरफ तुम्हारी जान जोखें में पड़ जाएगी शैतान दर्वाजे पर मुह फाड़े खड़े हैं लेकिन आंटी जक मुह बहुत गहरा है खुन जान बंद नहीं हो रहा अगर सेप्टिक हो गया तो सारे जिसम्पे फैल जाएगा आंटी अंकल को डॉक्टर के पास तो लेकर ही जाना होगा अब डरकी हो जैसे मैं और इंतजार नहीं कर सकता कर दो कर दो कर दो कर दो कर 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 दो कर दो हुआ कि हो जो करृ कर बहुत छलो हूना कर दो अपर वर दत्तात्रे दांडे कर इट्स विजय डोन्ट वरी करीम तुम्हारी नाराजगी मुझसे है मैं समझ सकता हूँ लेकिन अंकल से तो कोई दुश्मनी नहीं है न तुम्हारी इस वक्त इनकी मदद करना तुम्हारा भी फर्ज है जखम बहुत कहरा है फोन बंद नहीं हो रा दॉक्टर के पास ले जाना बहुत ज़िरूरी है लेकिन लेकिन क्या तुम्हारी दॉक्टर के पास ले जाओ पट्टी कराओ और फिर यहां से जाओ यह देखता हूँ कौन रोकेगा तुम्हें या करिम भाई गोली दे रहा है उधर से चुपचा भाग जाएगा अब मैं क्या लिबाक से आया हूँ बेख साब तो बाहर निकलने देंगे नहीं निकलने दें साले को रस्ते मिलते ही दपोच लेंगे जाए बेख साब पता नहीं क्या होगा अब इस बस्ती का चैमेने भी नहीं हुए दंगे होकर अब फिर माहुल बन गया है दंगों का फेट जी आज इतनी जल्दी दुकान क्यों बन कर रहे हो पिछले दंगों में करीम का भाई मुश्ताक मारा गया था उसके बाद हर हिंदू उसका दुश्मन हो गया हमें इन दंगों में पढ़ने की जरूरत नहीं है चल तू घर जा पता नहीं और कितने लोगों का बली लेगा ये दंगा कितने लोगों के हाथ पेर कटेंगे नजाने इस बस्ते की खोन के प्यास कब बुझेगी तो लॉआ अनन । क्या होता डॉआ टाक्टर ने अबू अबू के ज़े तब है आपकी अबू और ये ये वह पहले चुड़ाई कद यहां आप आप कुछ बोल से साउंस क्यों ले रहें अब कुछ मुझे तोकुछ बताए ना कि क्या हुआ मैं बताऊ वृक्ष बत्कत convenient को फिये अब ये लो मुझे कुछ भी नहीं हुआ वैं बेगम मैं अच्छा खासा हूँ यह सब आनंद का आइडिया है कि अगर मुझे इस हाल में देखेंगे तो बाहर सड़क पर वो करीम और वीजय जगडा नहीं करेंगे उन्होंने वाकई जगडा नहीं कि अगर जगडा करते तो में घर जिन्दा कैसी आता ना में जिन्द खुदा तुम्हें खुश रखे मेरे बच्चे तुमने बहुत समझदारी से काम लिया है तुम्हारा एहसान है हम पर कैसी बात कर रही है आप आंटी एहसान तो गैरों पर किया जाता है अपनों पर नहीं बेटा लगता है तुम्हारा रिष्टा है कुछ हम लोगों से और इस घर से किया है अच्छा अंकल अम मुझे चलना चाहिए तुम क्या समझते हो मैं तुम्हें इन हालत में यहां से जाने दूँगा मैं इतना खुदगर्ज हूँ कि अपनी जान बचाने के बाद तुम्हें इन बेड़ियों के हवाले कर दूँगा बेटा मैं नाम का नहीं मैं सच्चा मुसल्मान हूँ महमान हमारे लिए इमान की हैसियत रखता है और महमान के जिसमें जरा सी खराश इमान पर खराश के बराबर होती है और ओख खराश मैं कभी लगने नहीं दूँगा लेकिन अंकल ये सब मैं पुलिस को फोन करता हूँ नहीं आप पुलिस को फोन मत कीजिए अप जानते हैं उन्होंने किस तरह दमकी दिया है देखे जगणा मेरी वज़े से हुआ है और मेरे बिना खात्म नहीं होगा ये जगणा तुमहारी वज़े से नहीं उन दोनों मर्दुदों के जित की वज़े से है इस वक्त हम तुम्हें बाहर नहीं जाने देंगे तुम मेरे लिए मेरे बेटे सलीम की तरह हो मैं सलीम की लाश नहीं देख सकती करिम भाई एक बात पूछे तो चुप करना भेजा खराब है मेरा इर्फन भाई मैंने आपको बताया था मिराज बहुत ही है करजिंट काम था नहीं मैं जा नहीं रहा हूँ आपे बस एक फोन करके आता हूँ maaaa एक ओख अब्सक तरहा है एकिशन ड्जियस वाक टामँ अाश पिल्किवाफ्ट्ट्ट्त Чाँओ रहा एको नहीं वाक गड़ मत बहुत्ट्वित मत बरास्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्रोस 157 C evyze screens six166 TV CSP – Susie CPS 126 जो अंदर चिपा बैठा है उसे बाहर निकाल के लाओ ना शाय शेहनाज वापस आई है कौन है दर्वाज़ पर बेग साहब मैं मैं हूँ डॉक्टर केलकर आपके लिए कुछ दवाईया लाया हूँ जो उस वक्त जल्बाजी में देना भूल गया था ये बहुत जरूरी है आपको अभी खाना है फौरन वरना इंफेक्शन फैल जाएगा अंकल मैं देखता हूँ तुम ठेरो मैं देखता हूँ तेरा काम हो गया ना जी कायरो की तरह क्यों मैठा है यहापे चल मेरे साथ तुझे गाड़ी तक मैं छोड़ूँगा तुझे कोई चुवेगा भी नहीं लेकिन विजए ये दवाएं खाने के लिए नहीं दरवाजा खुलवाने के लिए मगाई थी मैने तुम बहुत शातिर हो तुम पुलिस मेरे चुगा श्रिमान समझे चल यहां से आनन्द यहां से नहीं जाएगा तुम जाओगे इस घर से तुमारी हिम्मत कैसे हो मेरे घर में आने की हिम्मत की बात मत करना भी एक सहाब भारी पड़ेगा अच्छा चल आनन्द यहां से मैं अभी पुलिस को फोन करता हूँ इसे जमीन पे तोड़ा है आपके सर पे भी तोड़ सकता था पुलिस को बुलाने की कोशिश पूरे घर को आग लगा देगी चलो यहां से आनन्द चलो विजए अजय क्या कर रहा हूँ अजय क्या कर रहा हूँ अनन्द यहां से चलो के नहीं जाएगा अनन्द यहीं से जाएगा अजय किड़े पड़े अरे उपर वाले से तोड़ो पुलिस को पुलिस को पुलिस को पुलिस के पास मत जाना उना फुलिस झान, करत उना। है पुलिस को पुलिस के वो्त करूए झार पुलिस को पुलिस को पुलिस को पुलिस के विलरा हाई करते है을 कर原़ चीर आप घर जाएए पिलीज भी इना दो वह जाए अड़ा आ किया आप घर जाएए छायां आप के जिद्क logo जाओंगी पर्लिस नि 정ेया तो काम हुआ और जा आप घरर जाएए जाया मैं परोली स्ठीशन जाऊँगी अरे यह नहीं जाएंगी यह पुलिस के पास नहीं जाएंगी नहीं जाएंगी अरे आप लोगों की दुश्मनी मेरे से हैं मेरे से हैं यह पुलिस में नहीं जाएंगी हम लोग आपस में सॉल्फ कर लेंगे प्लीज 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 अप डीडी भा तेरी बेठी को और तुम लोग जला से इंसानिय शरापत तुम लोगों को चूँ नहीं गई है बड़े हिंदू और मुस्लमानों के ठेकेदार बंते हैं फिरते हो एक हिंदू एक मुसल्मान को मारो, खुन बहाओ, खतम कर दो, कोई नहीं पूछने वाला तुमको, यह जो भीड़ी कठा करते हैं, वो बुजदिल करते हैं, बहादूर एक कम मुकाबला एक से करता है, उसके बाद हिंदू और मुसल्मानों की ठेकेदारी ने भाना, चलो अंकल अगर पुलिस के पास चले गए तो बहुत परेशनी वहां खड़िये जाओ अपनी गाली में चलो अपनी गाली में अंकल अच्छाब धर्वाजा कोलो हमारे होते हुए अनन तुम्हें डरने के कोई जरूरत नहीं है अनन गाम आउव शेम कम टो नो दर्वाजा कोलो शेट यार ऐसे दंगे जान लेवा हो सकते हैं बात छोटी सी है पर कहा तक पहुचेगी खुदा ही जानता है बस पर इस लोगों की जगड़े में पड़ेगा कौन तुमारा हमारा कौन सुनेगा तुम नमाज पढ़ाओ मैं भगवान की पूजा कराओं तुमारा हमारा कोई महत्वा नहीं हमें तो अपना फर्ज निभाना होगा हमसे नहीं डरेंगे तो कम से कम प फोन पुलीस वालों को पुलीस पता है विजय और करीम क्या कह रहे थे लेकिन पुलीस वालों को कैसे पता चलेगा कि फोन किस ने किया था पुलीस तो नाम पूछेगी मिया नहीं बताएंगे नाम हालाज बताएंगे लगाओ फिर पुलीस को फोन चलो चलो हालो हालो पूली स्टेशन मैंने बाहर उन लोगों के सामने तुम्हार साथ बहुत बुरा सलूग किया उनकल मैं मैं चला जाता आप आप मुझे दुबारा अंदर ले आए बेटा मैंने देखा जब सारी भीड़ मेरी बेटी शेनास के पीछे भाग रहे थी तो तुम अकेले रह गये थी तुम अगर चाहते तो मौके का फाइदा उठा कर अपनी गाड़ी लेकर भाग सकते थी मगर तुम गय नहीं तुमने मेरी बेटी की जहान बचाई और मैं इतना खुदगर्ज हूँ कि मैं तुम्हें उन भेडियों और मौत के मुझे छोड़कर आ जाता कितनी गंदी जहनियत है इस मुलक के लोगों की और कितना बदनसीब है ये मुलक एक हिंदू ने मेरी बेटी की जान बचे यह और एक मुसल्मान मुझे गदार कह रहा है इससे बड़ा इना मुझे जिन्दगी में क्या मिल सकता है ऐसी जिन्दगी से तो मौद बेतर है सारे के सारे ऐसे ही होते हैं घदारी तो धंदा है इनका देश को नहीं छोड़ते तो हमें क्या छोड़ेंगे इंटर्नेशनल नॉनसेंस इतनी चोटी बात जरा सी बात पर खयामत कर दी हिंदू-मुसलिम एक दुसरे का गला काटने पर उतारू हो गया अबू मैं करीम से बात बात चुकी है कोई फाइदा नहीं है उससे बात करके आप मुझे बात करने दीजिए अरे बेड़ी करीम भाई ये इतना बड़ा मसला नहीं है जिसमें खून खराबा हो मुझे मालूम है इस वक्त आप बहुत गुस्से में हो लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि आप बहुत समझदार इंसान है अगर आप मुझे पर यखिन करें तो इस बात का हल है मेरे पास आप इसा कीजिये कि आप अब्दुल को बुला लीजिये और मैं आनन्द को बाहर बुला लेती है फिर पिर क्या अनन्द अब्दुल से माफी माँँ लेंगे वो इसको सौरी बोलेंगे दोनों अबसमें आत मिला लेंगे किसा खार्त में मेरे को सिखाने आई है अभी अब्दुल के बात नहीं है करीम की बात है अरे वो तो बच्चा है वो क्या जाने जब इज़्जत पर बात आ जाए तो जान की बाजी लग जाती है इसमें इज़्जत के क्या बात है और आपका तो यह मामला भी नहीं है अब्दुल ने आनंद क मुसल्मान बनके सोच रहे हैं कि इनसान बनके कोई नहीं सोच रहा है हुच्जत बेकार है आजाओ के आप करें आप ए माते, ये तुम्हारी रची हुई दुनिया है, फिर इतना खोन धराबा क्यों? सब को पता था, संग बहेगा, अपनों का इक साथ लहू सब को पता था, संग बहेगा, अपनों का इक साथ लहू किस को गिला क्या, किस से पूछू, किस का गाति, किस को कहूँ सब ने बहाया, लगो है सब का, सब ने चीना, सब का करा करते हैं सब प्यार की बातें, करता कौन किसी से प्यार करते हैं सब प्यार की बातें, करता कौन किसी से प्यार दो डबे से चलेगा क्या और दो तिन डबे भर के लाग हस लेटके पिछली बार उन्होंने हमारी गैरे जलाई थी इस बार उनके दुकान के एक एक लोखन तक जला देंगे समझा मेरे तो हाथ पैर जले थे अपके बार सालों के शरीर जला दूगा ऐसा चांस बार-बार नही देती चलो आज चारों लोग मुझा कर लेते हैं बस यार अगर एक से पढ़ती तो चार में के बढ़ती गंपत्चुबट यार अपने को शादी दोड़ी करनी है खापी के मज़ा वाने का अधालेंगे आज उसको करिम भाई हाँ नमाज पढ़ते वक्त अगर आनन भाग गया तो क्या करेंगे उसके किसमत एक बार नमाज की नियत कर ली तो ख्याल सिर्फ अला करहता है दुनिया कर नहीं चलो नमाज पढ़ें विजे ब्रदर, that's people we are busy in नमाज by this time बेख सहाब also included in the same process now happening what if may आनन come out of this house उसका भाग्य है यार हम चलते हैं थोड़ टाइम के लिए हमारी दुश्मन नमाज पढ़ रहे ऐसे में आनन निकल आएगा और हम उसे कार तक पहुचा देंगे लोग हम पर थू थू करेंगे बोलेंगे करीम ने कुछ ने किया इसके लिए हमारी सारी ज़द का फालुदा निकल जाएगा मज़ा तब है जब इन के सामने आनन को मिहां से निकाल कर बहर ले जाएगे येस समझा क्या विजय ब्रदर यू आर राइट इस हैपन देन देर इस नो हैपनिग इट विल इंसल्टेट फोर यू या और देन यू फोर मी नव कम ओन वाट यू वाचिए तोड़ी दे के लिए वो सकता इस वक्त करेम भी नवास पढ़ रहा हो ये सही मोगा है मुझे यहांसे चले जाना चाहिए मुझे व कहते बस्सथर आफ कि यू रहा होगके अवाचिए आफréal कर अचया मुझे है do इधर तो कुछ भी नहीं है इधर तो विजय भी नहीं है करीम तो नमाज पड़ा रहा है कौन किया फून किसी ने सायद किया हुएंगा शाब दोड़ा मार के अरे इधर कोई लफड़ा हुआ क्या ने साब कोई लफड़ा इधर नहीं हुआ है कुछ नहीं हुआ इधर सला इसे ही फोन करता है पुलिस्टेशन में मगर मारी करता है चलो अज खाने में क्या पका लूँ जो तुम लोगों का दिल चाहे वो पका कर खा लूँ मेरे मूमे निवाला नहीं जाएगा मुझे भूख नहीं है भूख तो मुझे भी नहीं है अम्मी आस तो सबकी भूख मर गई है लेकिन भाबी आपको भूखा नहीं रहना चाहिए माशा अल्ला आप उमीद से हैं और अबू ने भी सुबह से कुछ नहीं खाया वैसे घर में मेमान भी है अम्मी अम्मी आज सब फाके से रहेंगे कि बेगम कि आप यहां एक मिट तर्शीप लाएंगी बाहर कि क्या हो रहे देखिए मैं जानता हूं यह सब कुछ मेरी वज़े से हो रहा है और हाथ ऐसे महौल में इसका मन करेगा कुछ खाने को अब नहीं मुसीबत बनकर आया हूं भैट तुम अपने आपको क्यों कोंश रहे हो अच्छा तुम यह बताओ तुम्हारा कोई खाने में खास परहेज़तों नहीं है तुम सब खाते हो या कोई मक्सूस खाना है तुभार कोई बात नहीं तो आज वही खाएंगे एक काम करो एक डाल बनाओ तढके वाली तुह रकी और सबजी जी चलो जड़ी ज़ली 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 मुहर्टा ज़्ब दाल सबजी खाएंगे मैं तो अक्सर बेश्टर यहीं खाता हूं मेरे जादाता दोस पंडित है तुक दुझे से न जुदा हो साथ ऐसा मिले इन असमानू में हम तुम दूर संसं चले साथ ना कभी ये छूट साथिया हाथ दा आथ से न छूट साथिया आपका दिमाग खराब है अभी अब आब को बोलती हूँ आपका दिमाग खराब है अभी आपको बोलती हूँ नया राज़ता करेका रिश्टा नया नया है नया है दिल से न जूट साथिया है आपका आपका रिश्टा रुरलती हूँ साथिया है चूट जाए हूँ साथिया हूँ साथिया हूँ यह लो हाँ आप सलाम अलेकुम सलाम वालेकुम सलाम आप कौन आप मेरा नाम करीम है इसी बस्ती में रहता हूं देखिए आप बेग साहब ने एक ऐसा काम किया है कि सारे मुसलमानों के शर्म से सर जुग गये हैं आय है गजब खुदा का ऐसा क्या कर दिया भाईजान ने आप आपा एक हिंदू लड़के को घर में चुपा रखा है बक्वास बत करो समझे तो अरे नहीं आपा बिलकुल सच बात है गजब खुदा का शेनाज का हाथ पकड़ लिया जी मुल्ले में बात आख की तरह पहल गई है अब कौन मुसलमान लड़का शेनाज का हाथ पकड़ेगा आपा आप समझ रही हैं ना मैं क्या कह रहा हूं हाँ बेटा अच्छी तरह से समझ रही हूं आप आप समझदार हैं इसलिए आपसे कह रहे हैं आप अंदर जाएए उससे धक्के मार कर बाहर निकाल दीजिए यही होगा आप सही कह रहे हो तुम धक्के मार कर बाहर निकालती हूं मेरे होती हुए तो यह हिंदू लड़का इस घर में नहीं रहेगा इमान से जी आपा शेनाज शेनाज या अल सब्सक्राइब नहीं है च्छउप कर रहे हैं यह हम लोगों का घरिष टुम एक ऊट्हु करती जा रही जा गजब खुदा का भाईजान, पुरा मोहला थूतू कर रहा है हम लोगों पर, और आप, आय है आपको इज़त की परवाई नहीं है अपनी, भाईया मुझे तो बहुत परवाई अपनी इज़त की, और आप, और आप जानते हैं, मैं शेहनाज का रिष्टा पहले ही दे चुकी अपने ससुराल वालों के सामने, यहाँ खुदाना खास्ता कोई उच्णिश हो गई भाईजान, तो मैं तो अपने ससुराल वालों को मुझे दिखाने के काबिल नहीं रहूंगी, आप अपनी जुबान वापस ले लीजे, कोई रिष्टा तैय नहीं हुआ था, हमने कहा था लड़का देखने के बाद बात आगे बढ़ाई जाएगी, शेहनाद, एक चमाट पार दूंगी तुम्हारे मूँपर अभी, तुम मेरी भतिजी हो, खाला नहीं हो तुम मेरी, आप ही मेरी फूपी है, कोई यम्मा नहीं, तबस्तुम, तुम्हें जवाल लड़की पर हाथ नहीं उठाना चाहिए, तबस्तुम, बात हक की नहीं है, हमने कोई जबान नहीं दी थी बेटी देने की, गजब कुदा का भाईजान, तौबा तौबा, आप जबान से फिर रहाएजान, अरे कम दी थी जबान हमने, या अल्ला ये भी याद नहीं है आपको, आप मेरे ससु पूपी की बातों का बुरा मत मानियेगा, वो बोलती हुए सोचती नहीं है, वैसे दिल की बुरी नहीं है वो अरे भाईजान, इनके सामने हाठ जोड़कर आप ये कह दीजे कि यहां से दफा हो जाए, एक गैर इंसान के पीछे जरा सुचिए भाईजान, सारे, सारे मोहले की दुश्मनी मोल लिए हमने, आप इसे कह दीजे यहां से चला जाएगा, देखे, मैं जानता हूँ ये, ये स दंगे शुरू हो जाते हैं, मैं बाहर जाने से नहीं डरता, डरता इस बास से हूँ कि जिन लोगों ने इस छोटी सी बात को इतना बड़ा बना दिया है, वो इस बड़ी बात को कहां पहुचाएंगे, और मैं ये भी जानता हूँ कि अगर मैं बाहर गया, तो बेतहाशा ल उनका भी और जिन से आप प्यार करती हैं, उनका भी, कितनी माये रोहेंगी अपनी उलाद के लिए, उलाद के लिए मा की चीखों का कोई दर्म नहीं होता है, वा अननद वा, मैं नहीं समझता था कि तुम इंसानियत को इतनी खरीब से जानते हो, अंटी आप प्लीज खाना खाना पड़ेगा मुझे, तबसुम, अगर तुम नहीं खाती तो हम जा रहें खाने को, मेरे बगर खा लेंगया, तो फिर चलो, रुको, यहां आओ शन्नो, अब आओ भी, उफ, क्या प्यार है, थपड जोर से तो नहीं लगा था, नहीं, नहीं, अरे वा, फिर तो ठीक है, अच्छे, यह बता, कबाब केसे बने है, कोई कबाब नहीं बने है, यह वेजिटेरियन है, कजब खुदा का, अब इनके वज़ा से, मैं, मैं घास पुस खाऊंगे, वसूलन तो तुम्हें वही खाना चाहिए, महाओ बज़ार से, भाई जान, चलो, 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 अभी, चल हैं हम, लेकिन एक वचन तो आप भूली गए, हमारा जो 400 करोर रुपिया है, वो कब वापस कर रहे हैं, जल से जल वो रुपिया हमारे स्विस बैंक के अकाउंट में जमा करवा दो, वरना मिट्रो ट्रेन चलाने का तुम्हारा वचन, तुम्हारा सपना बन के रह जाएगा असलाम वालेकुम ठाकुर साब, कामिल खान, क्या हाल है, क्या खबर लाए हो, कामिल बड़ा जालिम है ठाकुर साब, हालात अच्छे नहीं है, एक बार फिर हिंदू मसलमान आमने सामने आ रहे, फिर दंगा चड़ेगा, खून भाएगा, आग लगेगी, जी हाँ ठाकुर स अचित, हिंदू और मुसलमानों के दिलों में जो जगा बना रहा है, उससे हमारी चीफ मिनिस्टर की कुरसी खायब हो सकती है, हम खामुश बिलकुल नहीं बैठेंगे, और दोनों काउमों के दिल में उसके लिए नफरत पैदा करना बहुत जरूरी है, ठीक है, ठीक है, भ अजाम विवेक दिक्षित पर ही जाएगा, फिकर मत करो ठाकुर साहब, ये काम तो अपना हुसेन ही कर लेगा, ठीक है, हुसेन कर लेगा, और वैसे भी ठाकुर साहब, हिन्दू मुसलमान नहीं लेगे, दोनों प्रेम से मिल के जुरके रहेंगे, तो हमारा फाइदा नहीं हाँ, ये तो तब होगा ठाकुर साहब, जब विजय और करीम चाहेंगे, ये तब होगा, जब हम चाहेंगे, हम, या तब, जब आनन्द मरेगा, आनन्द को हम मारेंगे, एक हिंदू का खून, मुसलमान के हाथ हो, और वो भी मुसलमान के घर में, अरे, इस से अच्छी बात धंगा शुरू करवाने के लिए हो ही नहीं सकती, क्या, हाहा, बस, एक खून शंकर चाय क्या पिला रहा है, विश पिला विश, क्या हुआ कबीर चाचा, क्या होगा, दोनों को इतना समझाने की कोशिश की पर, ना विजय समझता है, और ना करीम, यह दंगा और कितने लोगों की जान लेगा, पता नहीं, बहुत बुरा लगता है, मेरी बात तो सुनी, आज आप प्लीज काम पर मत जाएए ना, क्योंकि जब आप काम पर से वापस आएंगे, तो आपको, हमारे या इस घर की राग ज़रूर मिलेगी, प्लीज, आज तो कम से कम आप घर से बाहर मत जाएए, प्लीज, हाँ तैडी, मुझे भी बहुत डाय लग रहा है, बेटा, मैं तुम लोगों के बिना नहीं रह सकता, हम आज ही इस बस्ती को छोड़ कर जाएंगे, हम रोज रोज मौत के डर में नहीं रह सकते, असलाव आलेकुम कामिल भाई, वालेकुम असलाम कफूर खान, आग के हुकम से सारे लड़के लोग तैयार है, ये देखिए, खूब बढ़िया, क्या बात है गफूर खान, अब जैसे हुसे नानंद का कून करेगा, मैं तुम्हें इन्फॉर्म करूंगा, तुम सब लोग इंधिना नगर में गुशना, और मुसल्मान लोग को मारना, वह, ऐ समझा न मैंने तुम्हें क्या कहा? और बाकी का काम बचा हुआ काम, बाकी के मुसल्मान कर देंगे, समझाना तुम्हें, जल निकल! हम, हम, एक मुसल्मान होकर तो अपने ही लोगों को मारेगा तुसही नहीं करने लखान उपर वारा सब देख रहा है हाँ, अल्ला देख रहा है ए, इंसान है इंसान बना रहे अल्ला बनने की कोशिश मत कर हमारे मामले में पढ़ने के जुरुत नहीं समझा तुमें, अभी तो तुमारी एक टांग टूटी है ना दूसरी बचा के रख वरना गवाना पड़ेगा उसे चल फोड़ी हाँ से फोट अचार्य जी, परदीव ठाकुर की गुंडागर्दी का कहर पूरे मुंबई शहर में आतंकता मोल फेला रहा है अचार्य जी, हमारा तो सारा व्यापार कतम हो गया है तबाह हो गया है, नस्ट हो गया है अब आप ही कुछ बता सकते हैं क्या करें उसकी गुंडों के दंकी वरे फोन आते रहते हैं अचार्य जी, आप ही कुछ की जी जो प्रदीव ठाकुर की गुंडागर्दी से हमें छुटकारा दिलबा सकते हैं हमें तुम्हारी तकलीफों का एसास है मिश्रा जी लेकिन प्रदीव ठाकुर के बढ़ते जुल्मों को रोकने के लिए अब ये जरूरी हो गया है कि आने वाले इलक्शन में उसकी सरकार ना रहे लेकिन उसको इलक्शन में हरवाने के लिए खड़ा कौन होगा उसके सामने सरव कोन जी आचारियाजी आप, आपको इलक्शन में खड़ा होना चाहिए प्रदीव ठाकुर के खिलाफ क्योंकि आप ही वो शक्सियत हैं आचार्या जी जो इस इलाके के लोगों का दुख दर समझते हैं और वैसे भी आप में वो ताकत है जो प्रदेप ठाकर को इलक्षन में हरा सकते हैं और इस काम में मैं आपके साथ हूँ बेटे तुम मैंने तुम्हें पहले कभी नहीं देखा आचार्या जी आपने मुझे पहचाना नहीं आचार्या जी मैं शाहिद अली शाहिद अली नहीं, मैं माफ़ी चांगवा बेटे, मैंने तुम्हे नहीं पैचाना आचार्या जी मैं वही आनात बच्चा हूँ, जिसे आज से पंदा साल पहले आपने सड़क से उठाकर इस घर में जगा दी और जिसके लिए आपने हर महिने पढ़ाई के लिए खर्चे भेजे और आपकी बदावलत, आज मैं इस्पेक्टर बन गया हूँ, सर माफ़ करना बेटा, बड़े लंबे अर्श से बाद मिले हो, इसलिए मैं तुम्हें पैचान नहीं पाया आओ आचारिया जी, आपने मुझे गले से लगाया, ऐसा लगा जैसे मुझे जन्नत नसीब हो गई बस बेटा, मेरी एकी तमन्ना है, के इंदोर मुसल्मान इसी तरह आपस में गले मिलें, और भाईयों की तरह एको कर रहें भाई, असलाम अलेकुन, और सुनाओ क्या सुनाएगा भाई, अपन तो बहुत कुछ सुनके आ रहें ले, अक्खा मिया भाई लोग, अपन पे हसरें ले भाई हाँ भाई, सब लोग बोलता वो हिंदू छोक्रा यहां से बचके नहीं जाना मंगता इज़त का सवाल है भाई अपन का करिम भाई के रहते, कभी ऐसा हो सकता है क्या शकील अपन तो खुद खुशी कर लेगा भाई, अगर आनन यहां से बचके चला गया तो विरादरी को क्या मुद दिखाएगा भाई, अपनी तो नाग कर जाएगी भाई, अप उनको कुछ करना चाहिए बोले तो साले को घर से बाहर खीच कर लावे हम लोग तो आपके हुकम के गुलामे कर रहे हैं भाई क्यों शकील? और क्या, भाई का साथ नहीं देगा तो कहे का मुसलमान? अरे सबर तो मुझसे भी नहीं हो रहा है लेकिन क्या करें वो साला अपने वाला ही गांडू है अरे वही तो छुपा के बैठा साले को अंदर कामिल बड़ा ही जालिम है विजय भाई, कुछ भी हो जाए अपने हिंदो भाई को हर हाल में बचाना है हम लोग अपने देश में रहते हैं अगर मिजोर्टी वाले, माइनर्टी वालों से दप के रहे तो जीने का क्या मतलब? काट के पहग देना चाहिए जो भी आनाद भाई को हाथ लगाए इन लोगों को ये बात याद रखनी चाहिए कि इस देश में हमारी बात माननी पड़ेगा यस, that people are conductors of major wrong thing happening in the locality of universe that are not trustable peoples नई तो क्या? ये लोगों पर बरोसाईश नहीं करना बंगता है लेकिन जल्दी कुछ करना पड़ेगा अपना एक हिंदू भाई मुसल्मान के घर में बंदा है मैं तो एक भी मिया पर भरोसा नहीं करता साले सब कतार होते हैं बाडर पर रखके खदेड जाना चाहिए सबको क्योंकि जब भी मोका मिलेगा हम लोगों की पीठ में छुरा गोप देंगे एक है मिर्टी ही एक वतन है एक ही भारत मा है तेरी इसकी गोद ही तेरा सब कुछ तेरी दुनिया जा है तेरी फिर भी पगले लड़ता है तू जाने कैसी चली बया करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार आनन्द मिया यह तुम्हारी फूफी ने तुम्हारी तौफा बेजाए मेरे लिए क्यों तुमों उनके बेटे जैसे नहीं हो नहीं हूँ लेकिन अगर वो खुद देती तो खुद देती क्यों मेरे हाथ में देने से कुछ वर्जन कम हो गया इसका लेकिन अंकल मा के हाथ का तौफा तो फिर मा को खुद देना चाहिए तबसुम्ह जी भाईजान यह आपके फरजन अरजुमन मिस्टर आनन की यह फर्माईश है कि यह तौफा जो है आप अपने हाथों से इनको दे बाईजान दे तो दिया मेने आपको लाई तो थी अपने बेटे के लिए इन्हें देना मेरे हाथों से जरू है यह हाथ हाथ में फर्क होता है आपका हाथ और मेरा हथोड़ा है दीजिए यह लेजे थेंक यू इंग्लेंड में पैदा हुए थे शुक्रिया बोलो ओ शुक्रिया रेंदो अंदर वाले मुझे नौज कर खा जाएंगे उन्हें भी तौपर दे देते हैं मैं भी तुम्हारा सावान बादने में मदद करता हूं यह भी शन्नो के लिए बाद में दूंगी उसे है शन्नो पसंद आई अच्छे नहीं लग रही है यह रंग मुझ पे जच्छी नहीं रही है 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 शन्नो हो क्या गया तुम्हें अभी तो कह रहे थी बहुत खुबसूरत है यह रंग तुम्हें बहुत पसंद है अब क्या हो गया नहीं इतनी खुबसूरत नहीं है गजब खुदा का दुलन्द दुकाने चान मारी मैंने भटक भटक कर परेशान हो गई तो यह मिली महेंगी वाली है, कोई सस्ती नहीं है साड़ी इनके तो मिजाजी नहीं मिल रहे आप मुझे कोई और दिखाईए न सारे बहाने है, तुम्हारी दुसरी साड़ी लेने के लिए कहा गई वो ये देखो जाओ अपके लखनों से आऊंगी तो अच्छे वाले चिकन के सूट लाऊंगी ठीक है? हाँ मेरी बिच्ची फूफो आप कितनी अच्छी है ना? हाँ और कोई साड़ी नहीं है आपके पास गजब खुदा का क्या हो गया है तुम्हें? हाँ? यहाँ तो बैठ मेरी बच्ची तेरी तभीयत तो ठीक है ना मेरे बच्ची? पहले तुम्हें लाते थी साड़ीया मेरी पसंद की हर साड़ी हर कपड़ा तुझे अच्छा लग था था अब क्या हो गया तुझे? क्यों पसंद नहीं आ रहा तुझे? अब मैं आ आ क्या आगी भी तो क्य बच्ची? और कोई साड़ी दिखा दो ना और साड़ीया तो नहीं है बईया यह दो थी इसमें एक तुम्हारी अंबाकी है बाकी पुरानी साड़ीया है चाहो तो उसमें से लेलो ठीक है दिखा दीजी बेगम साहबा दिखाओ आपको आपको देख लीजे खोलो सुट किस लेलो खाली बज़ए है भाई बड़े नकरे हो गए इनके करीना कपुर की तरह नकरे करने लगे इमान से ये? यही है चाहिए तो रखलो वरना इसमें डाल दो वापिस क्या हो गया इसे? साड़ी एज भी पसंदने आ रही है बताओ फूपो ये साड़ी मैं रख लेती हूँ ये मुझे में बहुत अच्छी लग रही है है? अल्ला तेरा लाग लाग शुकरे दो रखाद नमाज शुकराने की दफिल पढ़ने पड़ेगी मुझे अल्ला ताला रहम कर असे पागलों पर तैंक यू फूपो आए हाए तैंक यू तू हुले लगा है ये तिरा है अब उसे तिरी भ़़ा तू ही मेरा जहाँ दे लम्हा कोई प्यार का रिष्ट नया है नया है सिल सिला प्यार का जाने का हले के चला है नया ये रासता प्यार का रिश्टा नया नया है नया है सिलसिला प्यार का जाने काव लेके चला है नया ये रासता प्यार का करिम भाई आप से एक बात कहूं क्या है तुझे जाना है नहीं वह बात नहीं है करिम भाई अबै तुझे सिर्फ तेरी पड़ी है यहां हम सम्सल्मानों की इजद्दाव पर लगी है तूटू कर रहे हैं लोग मुँपे हिजडा साला अबै तुझ जैसे हिजड़ों की मरते हैं मुसल्मान के तुम दोट मेंसे भी चाना है कि सीको जानाा भे जाओ अकेला लड़ लूंगा tomorrow is अंसका अमरिका जाएगा अमरिका जाएगा अरे वहां से भी ढक्ग्यों के निकाल दिक मुसल्मानों को और रेकिए बेएक साथ एक हिंदू को घर में चुपा के बैठें अरे लानत है सम्मिया भाई पर यह पकड़कर खीच जोर से हाँ यह बंदी नहीं हो रहा है और इना बड़ा बैगा हाथी जैसा वजन इसका तुम पूरा बजार खित के लिए क्या गजब कुदा का भाईजा इसमें सामान है लक्षणों वालों के लिए अरे बंद नहीं हो रहा है यह बंद होई नहीं रहा है चोटा पड़ रहा है सामान ज्यादा है जोर लगा थोड़ा मैं बंद करता हूं ना भाईया ना हम खुद बंद कर लेंगे आंटी मेरे चूने से नापाक तो नहीं हो कर दिया तुम ने अपने हाथों से कभी कोई चीज सही भी की है उपर से हसी है मत भाईजान तुम तो भी कुछ शंबत भी आके तरह हो हमारे लखनों के उन्होंने चीज चीज को हाथ लगाया बर्बाद कर दिया अब वो भी मैं ढूनका दूँ उधर ड्रॉम से निकालो है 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 क्या करोगी इसको लटक जाओ यह रस्सी टूड़ जाएगी इतना वज़न नहीं समाल पाएगी भाईजान आप हसी बद भाईजान बांध देता है सही से बांध हो रस्सी भी तोड़ दोगे अब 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 शुक्रिया अधा करो शुक्रिया नाम तबस्वम है माइने मालूम है ना जी मुस्कुराना तो फिर मुस्कुराओ ना भाईजान आप भी ना नफिसा बेटा जल्दी मेरा बुर्खा निकालके रख दो ताइम ने हो रहे है चलो उठाओ फिर पुर्खा रखो रखो यहां रख दो एक काम करो तुम रिक्षा बुलवा दो एक कायर की अउलाद बुर्खा उतार हमारे होते वे बुर्खे में नहीं जाया गया तु यहां से अरे इन से पहले तो मैं मार दूगा तुम्हें नॉंसेंस, यूर कटिंग अवर नोस, शो मी वाट इस इन यूर बुर्खा, बिना चेहरा देखे तो मैं किसी को यहां से जाने नहीं दूंगा बेक साहब, चाहे कुछ भी हो जाए, बेक साहब, गोधी में मिठा लेते अपने लाडले को, बुरके में छिपा के साबित कर दिय कि साला नामर्द है, बहुत बत्तमीज, बेहया और बेश्रम किसम के इंसान हों तुम, अरे तुम्हारे घर की औरतें बिना परदे के सड़कों पर घूंगती हों कि हमारे घर की नहीं, शानी परदें तो परदे में रतिया हैं, और फिर नकाब निकालना ही क्या, तुम्हार जानना है कि यहां से बाहर कौन जा रहा है, तुम होते कौन है मेरे, घर की किसी खातुन का नकाब उलटकर, सरयाम उसको बेनकाब करने वाले, तुम हो कौन, तुम्हारे माप आपने तहजी बिमान, शरापत कुछ सिखाए ले तुमको, मजबूर मत करो बेक साब, मरना अप तुम जैसे मुसल्मान इस दुनिया में जिन्दा है, तो मैं अल्ला ताला से भीक बानती हूँ, कि तुम जैसे को मिटा दे, और खतम कर दे, तुम लोगों के दिल में खुदा का खौफ नहीं रहा, इमान के रोश्टे मर गई है, तुम जैसे चन्द मुसल्मानों की वज़ से सारे मुसल्मानों पर, लानत है तुम पर, मैं जानता हूँ, और मेरा अल्ला जानता है कि मैं कैसा मुसल्मान हूँ, अल्ला तो बेशक जानता है, मगर तुम नहीं जानते, कि तुम में रती भर इमान नहीं है, पता नहीं कहके मुसल्मान हो तुम, तकरीर नहीं चचा, त करीर नहीं मेरे लड़के जाएंगे तुम्हारे साथ इस्ट्रेशन तक और अगर पुलिस को खबर करने की कोशिश को तो अपनी जान गवा बैठोगे भाई जाहे मैं लखनो जाओ या ना जाओ लेकिन इन गुंडों की जीद मैं भी पूरी नहीं होने दूंगी गजब तुमने हमारे सारे रास्ते बंकरा दिये जाने की जरा सोची भाईजान भरे बहले में इस लोंडे की वज़े से मुझे अपना नकाब उठाकर अपनी शकल दिखानी पड़े सबको कुछ समझ में आई बात अल्ला जाने कैसे कैसे और दीन देखने पड़ेगे इस कमबकात मरे की वज़ा से हमको पता नहीं कौनसे मानूस घड़ी में इसने कदम रखा था हमारे घर में भाईजान अरे तुम अपना मूह काला करके कहीं चले क्यों ले जाते हां पूरे घर की बेज़ेती करवा चुक आप फूपो की बातों का बुरा मत मानिये लानत है ऐसे लोगों पर तमसुम देखो मानती हूँ बहुत बड़ी गलती हो गए उनसे लेकिन अपने आपको संभालों अरे क्या खाक संभालो भावी अरे गजब खुदा का ऐसे तो शेहनाज पूपो गजब खुदा का कितिना और बरदाश्ट करोगे भाईजान हमारी इजट पर डाका डाल दिया है इसने एह मैं तो कहती हूँ धक्के देकर बाहर निकाल दीजिए इसनसीब जले को और अगर देखिए भाईजान आप में इम्मत नहीं है तो मैं इसे धक्के देकर बाहर नि बीच बस इतनी बात समझ लेजिए आप बस इस मन्हूस को अभी इसी वक्त घर से बाहर मिकाल दीजिए अंकल मैं जा रहा हूँ मैं सिर्फ दो मिनिट का मेहमान हूँ मैं यहां से भाहर जाँगा और बस वो लोग मुझे माट डालेंगे इसलिए एक बार मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ प्लीज अंकल क्या आप लोग मुझे कुछ कहना नहीं चाहते अरे आंटी आपने तो मुझे वो तोफा दिया है जो आप अपने बेटे के लिए लाई थी क्या आप अपने इस बेटे से कुछ कहना नहीं चाहेंगे जो सिर्फ चंद लमों का मेहमान है कोई आशी बात कोई द्वा नहीं दिना चाहेंगे आप लोग अंकल अगर मैं आप लोगों की जगह होता तो तो मैं आप लोगों से ज़रूर कहता कि मैं दिल से आप लोगों को अपना मानता हूं कि तुम क्या समस्ति हो कि सिर्फ तुम्हारे सीने में ही दिल है जो दूसरों के लिए ध़्ट सकता है हम लोगों कि सीनी में पत्थर रखा हूआ है तुम्हें हम सब की कसम अगर तुम यहां से बाहर गए तो लूग बाहर मत जाना है काजी साहब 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 कहो क्या हालात है वहां के हालात बहुत खराब है काजी साहब मज्जीद के भाहर लोग बाते कर रहे हैं कि दूसरे मोले से टेंपो भरकर हिंदू आ रहे हैं हम लोग पूरी तरह से घिर ग तु तु हथियार का इंतिजाम कर आज मौका मिलते ही जावेद को खलास कर दूंगा साला साला बहुत जीरिया रे अगर हम लोग पकड़ेगे तो कहां रे दंगों में कौन किसको पूछता है साला कौन मरा कौन बचा अरे लोग अपनी दुश्मनी तो निकालते हैं एक बार द मैंने सब देखा आनंद के गारी की कांश तुने ही तोड़ी मुझे लगता है तुम्हें उससे सौरी कहना चाहिए कबे चाचा उसने एक बच्चे को नहीं बलकि एक मुसल्मान को थपड मारा है उसकी सजा करे मामू उसे जरूर देंगे नहीं ऐसे मत बूल अबदुल मुझे नोकिया चाहिए बस तुझ को है चाहिए हर घड़ी ये जिया हर रास्ता तुझी से हो शुरू हर एक पल रह तुरू बरू मिलके आहम बनाए जहां प्यार का इतर आये मोलाना साब मुझे एक आइडिया आया है कि हम पुलिस को फोन करते कि बेग साग के घर में जगडा हुआ है तब जाकर पुलिस को पता चलेगा कि अखिर माजरा क्या है घलो पुलिस टेशन हेई पुलिस इस कमिः इस सेकेंड राउंड पुलिस शुट नट सी अज, यू अदरस्टांड, इन तेल हैं इन हिंदी, इन वाल इस सो टॉल रफिक भाई, रफिक भाई, रफिक भाई, की भाई, अस्सलाम अलेकुम, रफिक भाई, एक सच्चे मुसल्मान के तरह आज तुम्हें एक मुसल्मान की मदद करने होगी, कैसी मदद, मैं तुम्हारे घर के छट के रास्ते से बेग के घर के अंदर जाऊंगा, और उस सले हिं तो आए खबीज आओ मिया बिसमिल्ला करो खुदा हाफिज तो आए खुदा है यह करीम की बहुत बड़ी ना समझी है जो अपने भाई मुश्ठाक का काति विज्व को समझता है क्या कभी आपने उन तुनों को समझाने की कोशिश नहीं की अरे आनन दर्क्राव मैं ने उन दोनों को बहुत समझाय था लेकिन दोनोंको सम्झाने का मतलब है पत्थर पर अपना सर पतकना अनन सब ठीक तो है ना मैं विजय बोल रहा हूं सब ठीक है ना कौन तू बोल कौन तू आनन देश का नकाब अटाओ नकाब अटाओ उसका तुम तो कामिल खान के आदमी हो तुम्हारी आनन से का दुश्पनी है क्यों मारना चाहते थे उसको तुम तो इस बस्ती के भी नहीं हो मेरे घर में घुशने के से तुम प्रदीब ठाकुर के कुट्टे अब मैं चाल समझाओ तुम्हारी एक मुसल्मान के घर अगर एक हिंद सब्सक्राइब तो हो गई सब्सक्राइब मेरे मां के लिए दवा लेने जा रहा हूं क्या हुआ तरी मां को कि संभालो अपने आपको संभालो तुम क्या सब खेरियत हम बेक सब चाय नहीं पिल्वाएंगे कि बिश्चाए कि आप लोग मेरे कर में आब रावाए चली चाय पिलवाईए अच्छा हाँ वह वेकम चाय त्यार करना तो कि तुम चलो पीटके बले चलना आउ आओ आओ वाह भाई आप लोग मेमान बनकर आएं त तो मेहमान को चाय हुआ है तो क्या बात है बेक साथ बहुत ही घपराईवा लग रहे हूं कौन मैं नहीं वो मैं असल में यह ताजूब कर रहा था अल्ला का करिश्मा कि यह यह मारने वाला भी मेरे घर में और बचाने वाला भी मेरे घर में और मार खाने वाला तीनों एक पूछो कौन है कौन साब है इंस्पेक्टर नार्वेकर बेक साब अगर पुलिस को आनंद के बारे में कुछ भी बताया तो अच्छा नहीं होगा अगर पुलिस के सामने मूँ खोला तो याद रखना चचा तुम्हें यहीं रहना है आज यह तो यहां से बचके चला जाएगा लेकिन तुम्हारी बेटी के मूँ पर तेजाब से सजा के निशान मैं बनाऊगा हाँ भई सबस्तों नेच साब दर्वासा खोलिए हाँ एक मिनट इंस्पेटर साब जरा उर्ते परदा कर लें बस खोल रहाँ एक मिनट हाँ अरे यह कहां चली गई या अल्ला रहन कर मेरे माबूर तुने पुलीस को सही वक्त पे भिजा है यह खून खराबा टलने तक उसे यही रुकने की हिदाद दे मालिक सब तेरे ही तो बंदे हैं सबके दिल में रहें डाल मेरे मौला अखले सली मता फर्मा मेरे मालिक तुही रहीम है तुही रहमान है तुही मुहाफिज है सबकी हिफाज़त करना अमीन सुमामीन माफ कीजिएगा बेग साब आपको कश्ट दिया नहीं कोई बात नहीं करीम विजय जी इधर वो आप दोनों के खिलाब कंप्लेंट है अरे नहीं हम तो यहां बेग साब से चंदा मांगने आये थे और उन्होंने चाय पे भीढ़ा लिया किस बात का चंदा सर मैं और करीम फनसवाड़ी में एक मंदीर और एक मस्जिद बन वा रहे हैं वो भी आजू बाजू में इसी बात का चंदा लेने के लिए बेग साब के यह आये थे ऐसा काम मत करो भाई अल्ला और भगवान को एक साथ मत रखो कल को यह जगड़े का सामा बन जाएगा कि यह कौन है जी यह वो आनन्द है मेरे बिटे सलीम का दोस्त है वो बैंगलोर से आ है अलो अनन्द अब असल में वो बच्चा शर्मारा है आपसे अच्छा चाय पीजी हमारे साथ अरे वाह करीम भी आहाँ है वीजय भी आहाँ है सलीम का दोस्त आनन्द भी यहाँ है और अब चाय भी ठेक है खुन? उसकी इतनी हिम्मत उसने मिरे आदमी का खुन भाया अच्छा बेक साहब अब मैं चलता हूँ नवाजिश चाय बेलाने के लिए धन्या आईएगा हुआ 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 बस कुछ पल का जीवन है ये बस कुछ पल का मेला है ओ बस कुछ पल का जीवन है ये बस कुछ पल का मेला है छोड़ के जाना है सब एक दिन बंजारों का खेला है बाटल बंदे अपने शिक दुख जो भी बचे है दिन दूचा करते हैं सब प्यार की बातें करता कौन किसी से प्यार किया खबर लाए हो कामिल खान? कामिल बड़ा जालिम है ठाकुर साब ठाकुर साब काम बड़ा गलत हो गया क्या हुआ आनंद हुसेन के हाथ उसे बच गया वो क्या हो गया कि एन मौके पे पुलीस पहुच गई ठाकुर साब बड़ी मुश्किल से उसे इन अपनी जान बचा के भागा है वहाँ से रामजादे ये खबर सुनाने आया है हमको अरे हमें आनंद की जान चाहिए जान अब दंगे कहां से होंगे सला इतना सा काम नहीं कर सके तुम कितरा खिलाते रहते हैं तुमको हुसेन ने ट्राई किया था ठाकुर साहब लेकिन वो बेक साहब और उनकी बेटी शेहनाज बीच में आ गई उन लोगों ने बचा लिया उस हरामजादे आनंद को आज चुप रहाओ सोचने दो सला कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा आप आप कुछ मस सोचिए ठाकुर साहब मैंने सब कुछ सोच लिया है तो फिर बताओ ना भया समय कहा है हमारे पास जल्दी बताओ घुर से सुनिए मेरी बात जगड़ा शुरू किया था अबदुल ने जिसने आनंद की गारी का शिशा तोड़ा था जल्दी बताओ फिर क्या हुआ फिर क्या हुआ अगर हम अबदुल को मार देंगे तो मुसलम यही सोचेंगे कि हिंदू ने उस बेचारे मासूम अब्दुल की जाल ले ली फिर वो चुप नहीं बैठेंगे वैसे उनका खुन काफी गरम होता है फिर तो वो आग लगा देगे हिंदू की बस्ती में और फिर शुरू हो जाएगा हिंदू मुस्लिम दंगा हमें और क्या च चाहिए आक खून और दोनों कौमों में अटवारा अचारिय जी करेम और विजयुक अगर नहीं रोका गया तो बहुत बड़ा अनर्थ होगा बेकसूर लोग मारे जाएंगे खून की नदिया बहेंगी कुछ तो कीजिए आचारिय जी इस नर्थ हार को आप ही रोक सकते हैं आचारिय जी कुछ कीजिए अचारिय जी कुछ कीजिए हे किदर है क्या है अंकल क्या रहे तेरा दोस्त अब्दुल का है वर नमास पढ़ने के लिए गया हुआ है आँ मस्दीद में गया है अचार चल तू अभी घर जा और अपने अम्मी और अभू के साथ अल्ला को याद कर अब तुम लोग के पास ज्यादा समय नहीं है ठीक है जडब कर चार जया है अब्द। मैं ऐसा नहीं कर सकता मैं अपनी जान बचाने के लिए मैं इतने सारे निर्दोश्वा का खून नहीं बाह सकता मैं इतना स्वार्ति नहीं हूँ ये बोज लेकर मैं नहीं जी सहूंगा करीम नबास पढ़ रहा है और विजय गेंगे हैं नहीं ये अच्छे मौका है यहां से निकल लेगा कर दो चड़े निकल बाहर निकल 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 बाहर इंच्छे मौका कर दो आख तो निकल बार निकल च्छानन बार निकल क्या कर अख ए har फह कित खाले, बाक्ता है हाह हां हाह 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 राध जड़ हाध पան जड़ यहा हाा हliers उड़ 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 विजय और करीम दोनों किसकी पीछे भाग रहे हैं कहीं ये आनंद की पीछे तो नहीं भाग रहे हैं अरे फिर आनंद यस तरह क्यों भाग रहे हैं कुछ लफड़ा है रुख जाओ एक भी कदम आगे मत बढ़ाना आचारे जी हट जाओ यहां से आज हम आनंद को जिन्दा नहीं चुड़ेंगे कामिल बड़ा जालिम है अरे मा का दूद प्या है न तो आनंद को हाथ लगा कि बता नहीं हाथ तोड़ दिये तो नाम बदल दिना जाहिल कहीं के देश को आजाद हुए छहसाट साल हो चुके हैं मगर तुम लोगों को अभी तक अकल ली आई आनंद को मार कर तुम किस बात का गर्म महसूस करना चाहते हो इस बात का कि तुम ने आज एक कौम को नीचे दिखा दिया तुम जोनों कोमों ने अपना खून बाहा कर इस देश को आजाद कराया और आज इसी आजारी को खुत्म करना चाहते हो क्यों तुम अपनी घटिया सोच के गुलाम हो शर्म आती है मुझे और तुम्हारी सोच पर दुख भी होता है कि इस देश को अजाद कराने के लिए जो तुम्हारे पूरवजों ने अपनी कुर्पानी दी वो सब व्यर्थ गई तुम्हारे इनी अर्कतों की विज़े से इस देश का भविश्य डग मगा रहा है तुम लोगोंने कभी सोचा है कि इन अर्कतों से तुम्हारी आने वाली पीड़ी का क्या हाल होगा ये आचरी इन बेवकुफ लोग को क्या समझा रहा है क्यों नहीं बदलते तुम लोग अपनी इस खटिया सोच को तुम्हें सोचना चाहिए इस तेश के 120 करोड लोगों के बारे में अपने माबाब के बारे में जिने ये सब देखते हुए कितनी तकलीफ होती होगी क्यों उनकी उलद अपने रास्ते से बढ़ लग चुकी है और हिंदू और मुसल्मान को आपस में लड़ाने के लिए एक दलाल का काम कर रही है शरम करो रत्ती भर मुसल्मान और रत्ती भर हिंदू अपने आपको धर्म का ठेकेदर समझ बेढ़े हैं और एसी चिंगारी को हवा दे रहे हैं जिसकी हाग की लप्टों में पूरा मुल्क जहस रहा है बंद कर दो दोनों कोमों को आपस में लड़ाने वाली घठिया सोच और घठिया विद्रों को जो तुम्हें तबाही खून खराबे और विनाश के सिवा कुछ नहीं दे सकती जी आचारे जी इंस्पेक्टर ये लड़के अपना रास्ता पटक गए हैं इनको इनके घर तक पहुचा दो जी चलो सब लोग आचारे जी आपने मेरी जान बचा कर मुझे पर बहुत बड़ा ऐसान किया है अनंद मैंने तुम्हें नहीं इस देश को बचाया है अचारे ने परदीप ठाकुर का प्लान फैल करके उसकी सीम की कुर्जी हिला दी है लगता है जल्दी परदीप ठाकुर की सीम की कुर्जी चीन ली जाएगी बलाई इसे मैं कामिल खान प्रदीप ठाकुर के बारे में मत सोच अपनी जान बचाने के बारे में सोच अब जल्दी फूट ले यहां से कामिल, मैं तुम्हें आरेश्ट करता हूँ देश को तुम दुनों की दोस्ती और एक ता की जरूरत है चाचा, हिंद मुस्लिमेक हो गए रिष्टा नया नया है नया है सिल्सिला प्यार का जाने का हले के चला है नया ये रास्ता प्यार का रिष्टा नया नया है नया है सिल्सिला प्यार का जाने का हले के चला है नया ये रास्ता प्यार का वहां जाने का ये रास्ता प्यार कि गए हर रास्ता तुझी से हो शुरू हर एक पल रह तुरू बरू मिलके आहम बनाए जहां प्यार का रिष्टा नया नया है नया है सुल सिला प्यार का जाने काह लेके चला है नया ये रास्ता प्यार का नया नया है नया है सुल सिला प्यार का जाने काह लेके चला है नया ये रास्ता प्यार का एक दुजे से न जुदा हो साथ ऐसा मिले इन आसमानों में हम तुम दूर संसं चले साथ ना कभी ये छूट साथिया हात भात तुसे न छूट साथिया करने बादा होई